हम पढ़ रहे थे cell division. Cell division की हमने दो फेज बताई, एक इंटरफेज और एक एम फेज। एम का मतलब मियोटिक फेज। इंटरफेज में हमने बोला इसमें एम फेज में जब cell डिवाइड होगी तो उसमें जो जो सामान अपने को चाहिए होगा वो सारा सामान हम बनाएंगे किसमें, इंटरफेज में। इंटरफेज हमने पिछली क्लास में देख ली थी। इंटरफेज में हमने सारा सामान बनाया, डीएनए को डुप्लीकेट किया, बाकी सारे ऑर्गेनेलीज बनाए, साइटोप्लाज्म में जो जो चीज़ें हमें चाहिए होगी डॉटर cell को देने के लिए वो सारी चीज़ें हमने बनाई। इसमें हमें हमने इसमें तीन फेज बताए, पहले जी वन, फिर एस और जी टू। तो ये इंटरफेज हमने पिछली वाली क्लास में कर लिया था। इस क्लास में हम स्टार्ट करेंगे एम फेज। एम फेज में हमने बताया कि एम फेज में जो टाइम लगेगा वो पूरे cell cycle का फाइव परसेंट लगेगा, यानी केवल और केवल एक घंटा लगेगा एम फेज में cell डिवाइड होने में, केवल और केवल क्या लगेगा, एक घंटा लगेगा। तो हम स्टार्ट करेंगे M phase. M phase M phase में हमने बताया कि पूरे cell cycle का फाइव परसेंट टाइम लगेगा, यानी कि एक घंटा, एक घंटा लगेगा एम फेज के अंदर। एम फेज को अगर देखें तो एम फेज डिवीजन वाली फेज है, इसमें अब बंटवारा होगा, इसमें अब चीज़ों का बंटवारा होगा। जो चीज़ें बननी थी वो इंटरफेज में बन गई, अब यहाँ सिर्फ चीज़ों को क्या होगा, बंटवारा होगा। बंटवारा होने के लिए cell में होता क्या है, एक न्यूक्लियस और जो बाकी सामान बच गया उसको जिसको बोलते हैं साइटोप्लाज्म। तो दो ही चीज़ें हैं जिसका बंटवारा होगा। तो सबसे पहले हम न्यूक्लियस का बंटवारा करेंगे, न्यूक्लियस का डिवीजन करेंगे, उसके बाद हम करेंगे साइटोप्लाज्म का डिवीजन। तो इसको हम फर्दर दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। पहला है कैरियोकाइनेसिस। कैरियोकाइनेसिस कैरियोकाइनेसिस का मतलब मैंने आपको बताया था न्यूक्लियस का डिवीजन। कैरियन का मतलब न्यूक्लियस होता है, तो न्यूक्लियस का डिवीजन करेंगे कैरियोकाइनेसिस में। न्यूक्लियस में क्या होता है, न्यूक्लियस में है क्रोमोसोम्स, डीएनए, तो डीएनए का बंटवारा करेंगे कैरियोकाइनेसिस में। दूसरा जो बच गया साइटोकाइनेसिस। साइटोकाइनेसिस तो हमने एम फेज को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, पहला कैरियोकाइनेसिस और दूसरा साइटोकाइनेसिस। अब अगर हम कैरियोकाइनेसिस को देखें, कैरियोकाइनेसिस तो हम लिख देंगे कि division of division of nucleus, nucleus का डिवीजन हम करेंगे कैरियोकाइनेसिस के अंदर। अब कैरियोकाइनेसिस को फर्दर हमने चार पार्ट में डिवाइड किया था, चार फेजेज में डिवाइड किया था। सबसे पहली फेज की बात करें तो वो थी प्रोफेज। प्रोफेज। अब हम बात करेंगे प्रोफेज की, जो कि कैरियोकाइनेसिस की सबसे पहली वाली फेज है, ठीक है। अब प्रोफेज जो है वो थोड़ी सी लंबी होती है, इसलिए हम इसको दोबारा से दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, एक अर्ली प्रोफेज और एक लेट प्रोफेज। पहली होगी अर्ली प्रोफेज, अर्ली प्रोफेज और दूसरी होगी लेट प्रोफेज।
अब इसमें अर्ली और लेट का कॉन्सेप्ट ये है कि जब प्रोफेज स्टार्ट होगी, जब प्रोफेज स्टार्ट होगी तो स्टार्ट के जो इवेंट्स है उसको हम किसमें कंसीडर करेंगे, अर्ली प्रोफेज में। और जब प्रोफेज ख़त्म हो रही होगी तो लास्ट के इवेंट्स लेट प्रोफेज में हम कंसीडर कर लेंगे। तो ये है कहानी अर्ली प्रोफेज और लेट प्रोफेज की। अब आपने कहा सर हमें कैसे पता लगेगा कि अब प्रोफेज स्टार्ट हो चुकी है, अब इंटरफेज ख़त्म हो चुका है और प्रोफेज स्टार्ट हो चुकी है, हमें पता कैसे लगेगा? तो कोई तो साइन ऐसा होगा जिससे हमें पता लग जाए कि अब प्रोफेज स्टार्ट हो चुकी है। तो मैं आपको बताऊं कि प्रोफेज की जो बिगिनिंग है, ये प्रोफेज स्टार्ट जब होगी तो सबसे पहली चीज़ जो हमको दिखेगी वो है कि क्रोमोसोम का कंडेंसेशन स्टार्ट हो जाएगा, है ना, क्रोमोसोम का कंडेंसेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं लिखता हूँ कि beginning, beginning of prophase, beginning of prophase में क्या होगा, condensation, condensation of chromosome, condensation of chromosome start. अब देखो कंडेंसेशन क्या होता है, तो कंडेंसेशन का सिंपली देखें तो मतलब है कि एक तरह से डीएनए की पैकेजिंग, जैसे कि ये एक थ्रेड था, एक थ्रेड से दो थ्रेड बने, अब ये एक तरह से धागे, धागे जैसी स्ट्रक्चर पड़ी है साइट, अ, न्यूक्लियस के अंदर। अब ये क्या होगा कि थोड़े थोड़े पैक होने स्टार्ट होंगे, जैसे कि ये एक थ्रेड था, है ना, अब जैसे पैक होगा ऐसे थोड़ा सा पैक हो जाएगा तो हमें दूर से देखने पर थोड़ा सा ऐसे मोटी मोटी स्ट्रक्चर दिखाई देगी, ठीक है, इसको बोलते हैं कंडेंसेशन। कंडेंसेशन के बाद जो थ्रेड थे वो मोटे मोटे दिखने लग जाते हैं, यानी कि क्रोमोसोम दिखने लग जाते हैं। तो ये था कंडेंसेशन। तो सबसे पहले प्रोफेज में जो होगा वो होगा क्रोमोसोम का कंडेंसेशन स्टार्ट हो जाएगा, क्रोमोसोम का कंडेंसेशन स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही क्रोमोसोम का कंडेंसेशन स्टार्ट होगा हम बोल देंगे कि प्रोफेज स्टार्ट हो गई है, यानी अर्ली प्रोफेज जो है वो स्टार्ट हो गई है। लेकिन जैसा मैंने कहा कि अभी भी कंडेंसेशन स्टार्ट हुआ है, अभी कंडेंसेशन कंप्लीट नहीं हुआ है, इसलिए अभी भी अगर न्यूक्लियस के अंदर देखें तो सारे क्रोमोसोम एक दूसरे के अंदर ऐसे गुथे हुए पड़े हैं, है ना। तो दूर से देखें तो हमें ऐसा लगेगा कि एक ऊन का गोला नहीं होता, वैसी वैसी कुछ स्ट्रक्चर हमें दिखेगी न्यूक्लियस के अंदर। इसीलिए अभी जैसे कंडेंसेशन स्टार्ट हो इसको बोल देंगे ball, ball of wool, ball of wool जैसी स्ट्रक्चर अपने को न्यूक्लियस में देखने को मिल रही है, इसीलिए इसको बोल देते हैं हम स्पाइरीम स्टेज। क्या बोल देते हैं? स्पाइरीम स्टेज। इसीलिए हमने प्रोफेज को क्या बोल दिया, स्पाइरीम स्टेज बोल दिया। एनसीईआरटी में ये नाम नहीं है, लेकिन अगर कोई पूछ ले तो बता देना।
अब अर्ली प्रोफेज में और क्या क्या हो रहा है वो देखो। अभी अगर न्यूक्लियस की बात करें तो ये cell है, ये इसके अंदर न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, है ना। अभी क्या होगा, सेंट्रोसोम जो है वो अपोजिट पोल की तरफ जाना स्टार्ट हो गए हैं। सेंट्रोसोम अपोजिट पोल की ओर जाना स्टार्ट हो गए हैं। एक सेंट्रोसोम इस पोल पे, एक सेंट्रोसोम अपना इस पोल पे जाना स्टार्ट हो गए हैं। और इससे कुछ ऐसे रेज लाइक स्ट्रक्चर निकल रही है, कुछ रेज लाइक स्ट्रक्चर निकल रही है, कुछ रेज जैसी, है ना। यानी कि जो, जो स्पिंडल फाइबर हैं, छोटे छोटे स्पिंडल फाइबर ये क्रोमोसोम से निकलना स्टार्ट हो गई हैं, ऐसे रेज लाइक स्ट्रक्चर निकलनी स्टार्ट हो गई है। इनको बोलते हैं क्या, astral rays, astral, astral rays, astral rays बोल देंगे। ये जो बीच में है, एल शेप में जो बीच में है वो क्या है, सेंट्रोसोम है, सेंट्रोसोम है। सेंट्रोसोम के बारे में बता दूं, सेंट्रोसोम सिर्फ एनिमल cell में मिलता है, ये आपको याद होगा, प्लांट cell में सेंट्रोसोम नहीं मिलता। और ये जो एस्ट्रल रेज है, एस्ट्रल रेज प्लस में ये सेंट्रोसोम, इनको मिलाकर हम क्या बोल देंगे, एस्टर। क्या बोल देंगे, एस्टर। इसको इसको एस्टर बोल देंगे। अब हमने देखा कि एक cell में कितने एस्टर हैं, एक cell में दो एस्टर बन गए हैं, एक cell में दो एस्टर बन गए हैं और बीच में क्रोमोसोम पड़े हैं, है ना। क्रोमोसोम फिर पहले से थोड़ा सा ऐसे मोटे मोटे नजर आ रहे हैं अपने को, ये बीच में क्रोमोसोम पड़े हैं बहुत सारे, क्या पड़े हैं क्रोमोसोम, ऐसे कितने हैं, 46 क्रोमोसोम बीच में पड़े हैं। अब अगर देखें तो एक cell में क्या है, एक cell, एक cell में दो एस्टर है और दोनों एस्टर को मिला के हम क्या बोल देंगे, mitotic, mitotic apparatus, mitotic apparatus बोल देंगे। एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि दोनों एस्टर्स को मिला के जब दोनों एस्टर स्पिंडल फाइबर से कनेक्ट हो जाएंगे तो दोनों एस्टर्स को मिला के क्या बोल देंगे, माइटोटिक एपरेटस बोल देंगे। ये एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। अब ये सारा जो काम है वो हो गया अर्ली प्रोफेज में। अब हम बात करेंगे लेट प्रोफेज की, B late prophase. Late prophase यानी कि प्रोफेज के लास्ट में क्या होगा, तो प्रोफेज के लास्ट में क्या होगा, ये, ये है cell, है ना। पहला काम लेट प्रोफेज की बात करें तो लेट प्रोफेज में सबसे पहला काम जो होगा वो होगा सेंट्रोसोम अपोजिट पोल पे चले जाएंगे। ये लो सर, हमने क्या कर दिया, सेंट्रोसोम को अपोजिट पोल पे पहुंचा दिया। दूसरा काम होगा spindle fibre formation, Spindle fibre formation. Spindle fibre का फॉर्मेशन हो जाएगा किससे? सेंट्रोसोम से। तो ये सेंट्रोसोम से क्या स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन हो गया। स्पिंडल फाइबर क्या होते हैं? जो कि क्रोमोसोम को अपनी तरफ खींचते हैं, है ना, क्रोमोसोम से कनेक्ट होगी, क्रोमोसोम को अपनी तरफ खींचेंगे, ये आगे मैं आपको बताऊंगा। लेकिन स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन कहाँ हो गया? कंप्लीट लेट प्रोफेज में हो गया। अच्छा, तीसरा काम जो यहाँ होगा कि कंडेंसेशन जो था, तो कंडेंसेशन था वो क्या हो जाएगा? कंप्लीट। कंडेंसेशन जो था क्रोमोसोम का वो यहाँ कंप्लीट हो जाएगा। अब कंडेंसेशन कंप्लीट होने का मतलब है कि क्रोम, अब क्रो-, क्रोमोसोम जो है वो इंडिविजुअली एकदम अच्छे से दिखने लग गए। अब अपने को जो है वो क्रोमोसोम एकदम अच्छे से दिखने लग जाएंगे, कंडेंसेशन यहाँ अपने एकदम कंप्लीट हो जाएगा। अच्छा, तीसरा चौथा काम ये होगा कि जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है और जो न्यूक्लियोलस है, ER, endoplasmic reticulum, Golgi body, ये सारे क्या हो जाएंगे? ये सारे डिसअपियर हो जाएंगे, डिसअपियर हो जाएंगे, है ना। तो इसलिए मैंने देखो यहाँ पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अलग, अलग से नहीं बनाई, क्योंकि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन लेट प्रोफेज में आते आते क्या हो जाती है? डिसअपियर हो जाती है, गायब हो जाती है। तो nuclear membrane, nucleolus, endoplasmic reticulum, Golgi body, ये सारे के सारे क्या हो गए? डिसअपियर हो गए। और जो क्रोमोसोम हमारे थे वो cell के बीच में ऐसे आ गए, है ना, cell के बीच में आना स्टार्ट हो गए। ऐसे ऐसे 46 क्रोमोसोम जो थे अपने वो cell के बीच में आना स्टार्ट हो गए। अब देखो यहाँ क्रोमोसोम का कंडेंसेशन कंप्लीट हो गया है। तो एक बात आपको मैं बता दूं, जैसे कि ये अपने दो क्रोमेटिन थ्रेड थे, है ना, रेप्लिकेशन के बाद दो क्रोमेटिन थ्रेड बने। अब इनका कंडेंसेशन हुआ तो ये कुछ ऐसी स्ट्रक्चर बन गई। अब एक्चुअली जो ये जो क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर है इसके अंदर ये दो चीज़ों से बनकर बनी है ना, इन दो चीज़ों से मिलकर बनी है ये। अब ये जो दो है इनको बोलते हैं क्रोमेटिड, यानी कि अब जो क्रोमोसोम है वो दो क्रोमेटिड से मिलकर बना है। पहले हम बोल रहे थे कि एक क्रोमोसोम दो क्रोमेटिन थ्रेड से मिलकर बना है, जबकि अब हम बोलेंगे कि ये जो एक क्रोमोसोम है ये दो क्रोमेटिड से मिलकर बना है। क्रोमेटिड्स पहले लिखता हूँ क्रोमेटिड, क्रोमेटिड। और इस क्रोमोसोम के सेंटर को क्या बोलते हैं? सेंट्रोमियर, सेंट्रोमियर, सेंट्रोमियर बोलेंगे। यहाँ दो प्रोटीन होगी, यहाँ छोटी छोटी प्रोटीन है, है ना। ये प्रोटीन किस काम आती है? इस प्रोटीन के आकर ये स्पिंडल फाइबर जो है इस प्रोटीन के आकर जुड़ते हैं। इस प्रोटीन को बोलते हैं हम क्या?
काइनेटोकोर। काइनेटोकोर, ये काइनेटोकोर प्रोटीन है, ये सेंट्रोमियर पे मिलती है। दो प्रोटीन है जिसको बोलते हैं काइनेटोकोर। काइनेटोकोर से कौन जुड़ते हैं? क्रोमेटिन फाइबर आके जुड़ते हैं। तो ये थी अपनी लेट प्रोफेज की कहानी। अब जो है वो सेकेंड फेज स्टार्ट होगी जिसका नाम है मेटाफेज। क्या नाम है? मेटाफेज। मेटाफेज। अब आपने कहा सर हमें कैसे पता लगेगा कि मेटाफेज स्टार्ट हो गई है? तो मेटाफेज की बिगनिंग कैसे होगी? तो जैसे ही प्रोफेज के लास्ट में मैंने क्या बोला, जैसे ही न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर होगी, जैसे ही न्यूक्लियर मेम्ब्रेन दिखना बंद हो जाएगी, हमें मान के चलेंगे कि अब कौन सी फेज स्टार्ट होगी, मेटाफेज स्टार्ट हो गई। तो इसकी जो बिगिनिंग है, इसकी बिगिनिंग कैसे होगी? Disappear, disappear of nuclear membrane. Nuclear membrane जैसे ही डिसअपियर होगी, हम मान लेंगे कि मेटाफेज क्या हो गई है, स्टार्ट हो गई है। अब हमने कहा कि भैया प्रोफेज के अंदर जो है वो स्पिंडल फाइबर बन गए थे, प्रोफेज के अंदर स्पिंडल फाइबर बन गए थे। तो मेटाफेज स्टार्ट होते ही सबसे पहला काम जो होगा वो होगा कि स्पिंडल फाइबर जो है वो क्रोमोसोम के काइनेटोकोर से जाके चिपक जाएंगे, क्रोमोसोम के काइनेटोकोर से जाके चिपक जाएंगे और सारे के सारे क्रोमोसोम जो है वो cell के सेंटर में एक लाइन में खड़े हो जाएंगे, है ना। जैसे बताता हूँ आपको मैं, ये है cell, ये अपना एक सेंट्रोसोम हो गया, ये सेंट्रोसोम दूसरा वाला हो गया, और सारे के सारे जो है, सारे के सारे जो क्रोमोसोम है 46 के 46 वो ऐसे एक cell के बीच में एक लाइन में खड़े हो जाएंगे, एक लाइन से ऐसे एकदम एक लाइन में सेट हो जाएंगे, ऐसे एक लाइन में खड़े हो जाएंगे। इस लाइन को हम बोल देंगे मेटाफेजिक प्लेट। क्या? मेटाफेजिक प्लेट, मेटाफेजिक प्लेट, या एक दूसरा नाम है इक्विटोरियल, इक्विटोरियल प्लेट, है ना। एकदम एकदम इक्विटोरियल प्लेट है, बीच की प्लेट में ये क्रोमोसोम जो है वो खड़े हो जाएंगे, इसको बोल देंगे मेटाफेजिक प्लेट या इक्विटोरियल प्लेट बोल देंगे इनको। अब आप मेरे को बताओ कि इसमें कितनी मेटाफेजिक प्लेट बनी है ना। तो इसमें साफ साफ दिख रहा है कि एक ही मेटाफेजिक प्लेट बनी है और यहाँ से जो सेंट्रोसोम से जो स्पिंडल फाइबर निकलेंगे वो क्रोमोसोम के काइनेटोकोर से अटैच, अटैच हो जाएंगे, है ना। ये इसमें हो गया, ये इसमें हो गया, तो ये स्पिंडल फाइबर जो है वो काइनेटोकोर से अटैच हो जाएंगे, काइनेटोकोर से अटैच हो जाएंगे। तो पहला काम क्या हुआ, spindle fibre, spindle fibre attach to काइनेटोकोर ऑफ क्रोमोसोम, है ना। और सेकंड काम क्या हो गया अपना, जो क्रोमोसोम है वो इक्विटोरियल, इक्विटोरियल प्लेट, मेटाफेजिक प्लेट में आके एकदम से ऐसे एक प्लेट, एक प्लेट में खड़े हो गए, सेंटर के एकदम बीचों बीच। तो आपने कहा सर यहाँ तक आते आते जो है वो क्रोमोसोम का कंडेंसेशन भी कंप्लीट हो गया, यानी क्रोमोसोम एकदम सही से दिखने भी लग गए और सारे के सारे क्रोमोसोम हैं वो मेटाफेजिक प्लेट पर आके इकट्ठे हो गए, मेटाफेजिक प्लेट पे आके इकट्ठे हो गए। तो इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि अगर क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर को स्टडी करना हो, क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर को स्टडी करना हो तो सबसे बेस्ट फेज कौन सी मानी जाएगी, मेटाफेज, क्योंकि इस, इसमें एकदम कंडेंसेशन कंप्लीट हो चुका है और सारे के सारे क्रोमोसोम जो है वो एकदम प्लेट पे इकट्ठे हो गए हैं, से-, cell के एकदम बीचों बीच, तो क्रोमोसोम ढूँढने की भी जरूरत नहीं है। तो इसलिए इसको बोलते हैं कि best stage of, best phase for study of morphology, है ना, मॉर्फोलॉजी ऑफ क्रोमोसोम। देखो स्ट्रक्चर की स्टडी को क्या बोलते हैं, मॉर्फोलॉजी, है ना। तो मॉर्फोलॉजी अगर देखें क्रोमोसोम की तो उसके लिए मेटाफेज सबसे सही फेज है। अब यहाँ पे मेटाफेज खत्म हो गई, अब अगले वाली स्टेज स्टार्ट होगी जिसका नाम है एनाफेज। क्या स्टार्ट होगी, एनाफेज। अब देखो हमने पहले मेटाफेज में देखा कि जो स्पिंडल फाइबर थे, जो स्पिंडल फाइबर थे वो काइनेटोकोर से आके चिपक गए, है ना, एक क्रोमोसोम के दोनों ओर स्पिंडल फाइबर आके चिपक गए। अब एनाफेज में सबसे पहला जो काम होगा वो होगा कि सेंट्रोमियर टूट जाएगा। अब हमने देखा कि यहाँ जो क्रोमोसोम थे वो दो क्रोमेटिड वाला थे, है ना, दो क्रोमेटिड वाले थे। अब ये सेंट्रोमियर था इनका। अब जब सेंट्रोमियर स्प्लिट हो जाएगा तो दोनों क्रोमेटिड जो है वो अलग हो जाएँगे और ये दोनों जो स्पिंडल फाइबर है ये अपने अपने वाले क्रोमेटिड को अपनी तरफ खींच लेंगे, है ना। तो सबसे पहला काम जो एनाफेज में होगा वो होगा क्या, split, splitting of centromere. Centromere जैसे ही स्प्लिटिंग होगी, एक जो क्रोमोसोम था वो स्प्लिट हो जाएगा दो क्रोमेटिड में, है ना, दो क्रोमेटिड में, और जो अपनी अपनी ओर के जो स्पिंडल फाइबर हैं वो अपने अपने क्रोमेटिड को अपनी तरफ खींच लेंगे, है ना। दूसरा क्या होगा, chromatid moves towards opposite pole. जो क्रोमेटिड है मूव्स या माइग्रेट टुवर्ड अपोजिट पोल, है ना। सबसे पहले क्या होगा कि सेंट्रोमियर स्प्लिट होगा और जो क्रोमेटिड है वो अपोजिट पोल की तरफ चलना स्टार्ट हो जाएंगे, अपोजिट पोल की तरफ चलना स्टार्ट हो जाएंगे। जैसे कि डायग्राम में देखें तो ये cell है, ये एक सेंट्रोसोम, ये एक सेंट्रोसोम। अब ये जो क्रोमोसोम थे वो टूट गए और दो क्रोमेटिड में डिवाइड हो गए, तो दोनों क्रोमेटिड अपनी अपनी तरफ अपने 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 पोल की तरफ जाना स्टार्ट हो गए। ये देख लो। अब एक चीज़ यहाँ देखने वाली है, आपने कहा सर जब ये क्रोमेटिड अपने अपने क्रोमोसोम की तरफ अपने अपने पोल की तरफ जाना स्टार्ट हो गए तो इनका जो सेंट्रोमियर है, है ना, इन क्रोमेटिड का भी एक सेंट्रोमियर है, तो ये जो सेंट्रोमियर है ये तो है पोल की तरफ और जो आर्म है वो है सेंटर की तरफ, cell के सेंटर की तरफ है। तो अब ये जो क्रोमेटिड है वो एक विशेष शेप में आ गए हैं, है ना, एक वी टाइप की शेप में आ गए हैं, ठीक है। इसमें हम लिखेंगे कि जो सेंट्रोमियर है, सेंट्रोमियर जो है वो किसकी तरफ है, पोल की तरफ, और जो आर्म है, देखो ये जो जैसे कि ये एक क्रोमोसोम है तो ये इसका सेंट्रोमियर है, ये दो आर्म है इसकी, है ना, तो ये आर्म है किसकी तरफ है, centre of the cell, centre of the cell की तरफ है, है ना। और यहाँ पे एक विशेष शेप बन गई है क्रोमोसोम की, विशेष शेप बन गई है क्रोमेटिड की। इसलिए मैं आपको बोलूँगा कि अगर शेप की स्टडी करनी हो, अगर, अगर, अ, क्रोमोसोम की शेप की स्टडी करनी हो तो सबसे बेस्ट फेज कौन सी होगी, वो होगी एनाफेज। तो हम लिखेंगे best phase, best phase for observe, observe the shape of chromosome, shape of chromosome. तो शेप ऑफ क्रोमोसोम, क्रोमोसोम की शेप अगर देखनी हो तो हम किसमें देखेंगे, एनाफेज में। ऐसे वी, ऐसे वी टाइप की शेप बन जाएगी, है ना, ऐसे वी टाइप की शेप यहाँ पे बन जाएगी। अब अगर देखें तो मेटाफेज की अगर बात करें तो यहाँ पे हम, मैं आपको पूछूं कि क्रोमोसोम कितने हैं, तो आप बोलोगे सर अभी भी यहाँ पे 46 क्रोमोसोम है। 46 क्या है, क्रोमोसोम है, 46 क्रोमोसोम है। लेकिन एनाफेज की अगर बात करें तो एक क्रोमोसोम जो है वो दो क्रोमेटिड में डिवाइड हो गया, तो अब क्रोमोसोम का नंबर कितना हो गया, 46 इस साइड चले गए और 46 इस साइड चले गए, तो इस cell में कितने क्रोमोसोम है, 92 क्रोमोसोम है, 92 क्रोमोसोम हो गए इस पूरी cell के अंदर। और डीएनए कंटेंट की अगर बात करें तो यहाँ पे डीएनए कंटेंट अगर 20 पिकोग्राम था, मान लो 40 पिकोग्राम हो गया, 40 पिकोग्राम अगर यहाँ था तो यहाँ भी कितना है, 40 पिकोग्राम ही है, यहाँ भी 40 पिकोग्राम है, क्योंकि डीएनए के कंटेंट में कोई फर्क नहीं है। लेकिन एक डीएनए जब स्प्लिट हो गया, जब टूट गया, तो डीएनए, तो क्रोमोसोम के नंबर डबल हो गए, पर डीएनए कंटेंट तो उतना ही पड़ा है।
अब यहाँ पे जो है वो एनाफेज खत्म हो जाती है और लास्ट स्टेज आ जाएगी कौन सी, चौथी वाली फेज, जिसको बोलते हैं टीलोफेज। टीलोफेज है ना। टीलोफेज में हमने क्या बोला कि जो सारे के सारे जो क्रोमेटिड हैं, जिसको हम क्रोमोसोम बोलेंगे अब से, तो ये सारे के सारे जो क्रोमोसोम हैं वो अपोजिट पोल पे जाके इकट्ठे हो गए और अपोजिट पोल पे जाके इकट्ठे हो गए और इनके चारों तरफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन दिखनी स्टार्ट हो गई है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बन गई है। तो, तो cell में अगर बनाऊं तो यहाँ पे जो है वो ये क्रोमोसोम जो कि सिंगल क्रोमेटिड वाले हैं ये जाके इकट्ठे हो गए, ऐसे 46 इस तरफ और 46 ही ऐसे इकट्ठे हो गए, और उनके चारों तरफ जो है वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, जो न्यूक्लियर एनवेलप है वो बन गया है, न्यूक्लियर एनवेलप बन गया है। सबसे पहले क्या स्टार्ट होगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और जो ई आर थी, जो गोल्जी बॉडी थी, ये सारे क्या हो गए, रीअपियर हो गए, दोबारा से बन गए, रीअपियर। ये एनसीईआरटी में लिखा हुआ है रिफॉर्म, दोबारा से क्या हो गए, दोबारा से बन गए हैं। तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गोल्जी बॉडी ये दोबारा से बन गए हैं। और जो पहले की स्टेज में डीएनए का जो क्रोमोसोम का कंडेंसेशन हो रखा था, अब वो पूरा खत्म हो गया है, यानी कि decondensation, decondensation, decondensation of chromosome, decondensation of chromosome जो है वो हो गया है, यानी कि अब क्रोमोसोम धीरे धीरे डी कंडेंसेशन होना स्टार्ट हो गए हैं। अब जैसे ही क्रोमोसोम का डी कंडेंसेशन होगा तो क्रोमोसोम क्रोमोसोम नहीं रहेंगे, वो अब क्रोमेटिन थ्रेड बन जाएंगे, है ना। तो क्रोमोसोम की जो इंडिविजुअली जो आइडेंटिटी थी, जो अलग अलग सेपरेट क्रोमोसोम दिख रहे थे, अब वो नहीं दिखेंगे, है ना, अब वो नहीं दिखेंगे। तो मैं अब, तो मैं यहाँ बोलूँगा chromosome has lost, chromosome has lost its identity, identity, ठीक है। यानी अब क्रोमोसोम जो है वो क्रोमोसोम नहीं रहे हैं, अब क्रोमोसोम थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बन गए हैं। और एक cell के अंदर दो ऐसे अपने को एक डीएनए के क्लस्टर, है ना, एक डीएनए के क्लस्टर या क्लस्टर ऑफ क्रोमोसोम दिखने लग गए। क्लस्टर, क्लस्टर मतलब झुंड, cluster of chromosome, cluster of chromosome अपने को दिखने लग गए। तो ये थी कौन सी, टीलोफेज, ये थी टीलोफेज। अब यहाँ पे जो है हमारा m phase समाप्त हो जाती है। जैसे हमने देखा कि एक cell के अंदर दो न्यूक्लियस बन गए, इसमें कितने क्रोमोसोम है, 46 क्रोमोसोम यहाँ है और 46 क्रोमोसोम यहाँ है, वो भी कौन से, सिंगल क्रोमेटिड वाले। हमने जो स्टार्ट में जो cell ली थी, जो पेरेंट cell ली थी, उसमें भी 46 क्रोमोसोम थे, वो भी सिंगल क्रोमेटिड वाले या सिंगल क्रोमेटिन थ्रेड वाले, है ना। तो ये यहाँ तक हमारा काम हो गया, न्यूक्लियस जो है वो डिवाइड हो गया। अब जो काम अपने को करना है वो है इस बीच वाले साइटोप्लाज्म का डिवीजन।
अब हम करेंगे साइटोकाइनेसिस, सेकंड वाली फेज आ जाएगी बी वाली फेज, साइटोकाइनेसिस यानी division of division of cytoplasm, division of cytoplasm. अब देखो जो साइटोकाइनेसिस है इसको हम साइटोकाइनेसिस प्लांट्स में और एनिमल्स में अलग-अलग तरीके से होता है। कैसे? एनिमल cell, एनिमल cell और एक प्लांट cell. तो एनिमल cell में इसे बोलते हैं furrow method, furrow method. Furrow का मतलब होता है खांच, है ना, खांच। अब कैसे है वो देखो, जैसे ये एक cell थी, हमने कहा इसमें दो न्यूक्लियस बन गए, टीलोफेज में जाते जाते दो न्यूक्लियस यहाँ पे बन गए। अब यहाँ पे ये जो ये जो जगह है, ये जो साइड की जो जगह है, यहाँ पे जो है वो कुछ माइक्रोफिलामेंट, क्या माइक्रोफिलामेंट, माइक्रोफिलामेंट आके इकट्ठे हो जाएंगे, माइक्रो माइक्रोफिलामेंट आके इकट्ठे हो जाएंगे। माइक्रोफिलामेंट जो कि cell में आपने पढ़ा था, ये साइटोस्केलेटन थे, और स्केलेटन जो है वो मूवमेंट के काम आते हैं। तो ये जो माइक्रोफिलामेंट है, ये जो cell मेम्ब्रेन है इसको अंदर की तरफ खींचेंगे, किसकी तरफ? अंदर की तरफ खींचेंगे। जैसे ये अंदर की तरफ खींचेंगे तो जो cell है उसमें दो खांच, खांच जैसी ऐसे बन जाएगी, खांच बन जाएगी दो ऐसे, है ना, दो खांच बन गई ऐसे। ये एक न्यूक्लियस है, ये एक न्यूक्लियस है। अब ये खांच धीरे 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 अंदर जाती जाएगी और एक दूसरे के अंदर जब मिल जाएगी तो अपने क्या बन जाएगी, दो डॉटर cell बन जाएगी, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। ये अंदर इसके क्या है, न्यूक्लियस हो गया, है ना। तो ये होगी खांच, खांच मेथड हो गया, या फ्यूरो मेथड इसको बोलते हैं। ये बन गई फ्यूरो, ये बन गई फ्यूरो। अब हम देखें तो ये जो फ्यूरो है वो, ये अगर cell की पेरीफ्री है, ये cell का सेंटर है, तो ये जो फ्यूरो है, ये जो खांच है वो cell की पेरीफ्री से सेंटर की तरफ जा रही है, है ना। तो इसको फिजिक्स में क्या बोलते हैं हम, सेंट्रीपीटल, है ना, सेंट्रीपीटल बोलते हैं। इसीलिए इसको एक नाम और देते हैं centri, centripetal method, centripetal method. Plant में जो साइटोकाइनेसिस जिस मेथड से होता है उसको बोलते हैं cell plate method, cell plate method. अब आपने कहा सर प्लांट cell के अंदर तो cell मेम्ब्रेन के अलावा cell वॉल भी होती है, है ना, तो उसका भी बंटवारा करना पड़ेगा या cell वॉल भी बनानी पड़ेगी अपने को, तो वो कैसे होगा? तो वो cell प्लेट मेथड से होगा। कैसे होगा सुनो, जैसे कि ये है प्लांट cell, है ना, ये cell वॉल है, ये इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन या cell मेम्ब्रेन जिसको बोल देते हैं, और ये दो न्यूक्लियस बन गए, है ना। अब प्लांट cell में क्या होगा कि जो मेनली गोल्जी बॉडी है वो सारी सेंटर में इकट्ठी हो जाएगी, cell के सेंटर में इकट्ठी हो जाएगी। यहाँ पे कुछ ई आर भी आ जाएगी, है ना, कुछ ई आर भी आ जाएगी, और भी बहुत सारे माइक्रोफिलामेंट भी यहाँ पे आ जाएंगे, माइक्रोट्यूब्यूल भी यहाँ की इकट्ठी हो जाएगी।
और एक ऐसे प्लेट सी बनेगी यहाँ पे सेंटर में, cell के सेंटर में एक प्लेट सी बनेगी जो कि सेंटर से पेरी पेरीफेरी की तरफ बढ़ेगी, सेंटर से पेरीफेरी की तरफ बढ़ेगी। इसको बोलते हैं हम क्या, फ्रेगमोप्लास्ट। फ्रेगमोप्लास्ट, फ्रेगमोप्लास्ट बोलते हैं इस प्लेट को। ये जो प्लेट बनी है इसमें मेनली तो गोल्जी बॉडी है, मेनली क्या है ये, complex of, complex of Golgi body है, mainly complex of Golgi body है। लेकिन और इसमें क्या है, इसमें कुछ ई आर भी है, है ना, कुछ माइक्रो, माइक्रोट्यूब्यूल भी है, है ना, ये सारी चीज़ें इसमें हैं। तो ये सारी चीज़ें बन के यहाँ पे फ्रेगमोप्लास्ट बनाएगी, एक प्लेट बनाएगी जो कि सेंटर से बनना स्टार्ट होगी और पेरीफेरी की तरफ जाएगी, सेंटर से पेरीफेरिक की तरफ जाएगी, इसलिए इसको सेंट्रीफ्यूगल भी बोल सकते हैं, है ना। फिजिक्स में जो सेंटर से पेरीफेरी की तरफ जाए उसको सेंट्रीफ्यूगल भी बोलते हैं। अब ये जो फ्रेगमोप्लास्ट जो बना है ये एकदम टच कर जाएगा कहाँ, एकदम पेरीफेरी पे टच कर जाएगा। ये दो न्यूक्लियस हो गए और ये जो cell प्लेट है ये ऐसे स्टार्ट होगी, फिर पेरीफेरी की तरफ ऐसे बढ़ना स्टार्ट होगी, बढ़ेगी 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 और लास्ट में टच कर जाएगी। अब ये जो फ्रेगमोप्लास्ट की जो प्लेट बनी है, ये जो पूरी प्लेट में ये होगी मिडल लेमिला, मिडल लेमिला। अब आप बोलोगे कि मिडल लेमिला है क्या, तो आपने पढ़ा होगा cell वाले चैप्टर में कि cell वॉल, cell वॉल के दो कंपोनेंट होते हैं, एक तो मिडल लेमिला जिसे प्लांट सीमेंट भी बोलते हैं, और इसके साइड में जो प्राइमरी cell वॉल और सेकेंडरी cell वॉल होते हैं, इसको मिला के पूरी को cell वॉल बोलते हैं। इसके सेंटर में होगा मिडल लेमिना। तो सबसे मिडल लेमिना बनेगा और इसके, इसके साइड में पहले बनेगी primary cell wall, primary cell wall, और इसकी यहाँ बनेगी सेकेंडरी cell वॉल, है ना। और इसके द्वारा यहाँ क्या बन जाएगी, और साइड में cell मेम्ब्रेन बन जाएगी, cell मेम्ब्रेन बन जाएगी, है ना। तो इस तरीके से ये दो cell आपस में डिवाइड हो जाएगी। इसको बोलते हैं cell प्लेट मेथड। क्या बोलते हैं, cell प्लेट मेथड। तो अब मैं यहाँ लिखूँ कि cell, cell plate grow away of the, away from the centre, इसको क्या बोल देंगे, सेंट्री, सेंट्रीफ्यूगल। तो ये हो गया प्लांट cell के अंदर साइटोकाइनेसिस। तो एक cell से क्या बन गई, दो cell बन गई। तो अब जो है हमारा पूरा का पूरा cell division यहाँ से कंप्लीट हो जाता है। अब जैसे ही कैरियोकाइनेसिस के बाद साइटोकाइनेसिस हुआ, हमारा cell division कंप्लीट हो गया। एक cell से क्या बन गई, दो cell बन गई। मान लो कि अगर कैरियोकाइनेसिस तो हो रहा है पर साइटोकाइनेसिस नहीं हो रहा है ना, तो क्या होगा। तो अगली हेडिंग डालते हैं हम failure of cytokinesis, failure of cyto cytokinesis. अगर साइटोकाइनेसिस नहीं हुआ तो, है ना, अगर साइटोकाइनेसिस नहीं हुआ तो न्यूक्लियस तो डिवाइड हो रहा है एक ही cell के अंदर, एक बार हो रहा है, दो बार हो रहा है, न्यूक्लियस लगातार कंटिन्यूअसली डिवाइड हो रहा है, लेकिन साइटोकाइनेसिस नहीं हो रहा। तो देखो continuously, continuously division, continuously division of nucleus inside one cell without cytokinesis, है ना, साइटोकाइनेसिस नहीं हो रहा है लेकिन न्यूक्लियस कंटिन्यूअसली डिवाइड हो रहा है, तो होगा क्या कि अब cell के अंदर एक से ज़्यादा न्यूक्लियस बन जाएंगे, है ना, more than one nucleus, more than one nucleus present, present in one cell. अब एक cell के अंदर एक से ज़्यादा न्यूक्लियस हो जाएंगे। ये जो न्यूक्लियस का डिवीजन हो रहा है एक cell के अंदर और साइटोकाइनेसिस भी नहीं हो रहा है, तो इस डिवीजन को बोलते हैं free nuclear division, free, free nuclear division. इसको क्या बोलते हैं? फ्री न्यूक्लियर डिवीजन बोलते हैं। और इससे जो cell बनेगी जिसके अंदर बहुत सारे न्यूक्लियस हैं उसको क्या बोल देंगे? Multi nucleated cell, multi, multi nucleated cell हम इसको बोल देंगे, मल्टी न्यूक्लिएटेड cell बोल देंगे। अब आप बोलोगे इसका एग्जाम्पल क्या है, तो एग्जाम्पल अगर देखें मल्टी न्यूक्लिएटेड cell का, तो आपने नारियल पानी पिया होगा, तो जो नारियल का पानी है वो किससे बनता है? वो फ्री न्यूक्लियर डिवीजन से बनता है। तो इसका एग्जाम्पल हो जाएगा क्या, अब वो जो नारियल पानी है वो एक तरह से एंडोस्पर्म है उसका, है ना, वो एंडोस्पर्म है नारियल के बीज का या नारियल के फल का, है ना। तो एग्जाम्पल हो गया liquid endosperm of coconut, liquid, liquid endosperm of coconut, ये इसका एग्जाम्पल हो गया। और दूसरा एग्जाम्पल अगर देखें तो tapetum cell, tapetum cell of plant. तो ये इसके दो एग्जाम्पल हो गए जिसके अंदर मल्टी न्यूक्लिएटेड cell होती है। कौन सी मल्टी न्यूक्लिएटेड cell होती है? तो ये वो हमारा जो है वो cell division कंप्लीट हो गया, यहाँ पे एकदम कंप्लीट हो गया है। एक एनसीईआरटी में हेडिंग दे, दे रखी है सिग्निफिकेंस ऑफ माइटोसिस, है, significant, Significance of mitosis. Mitosis cell division को बोलते हैं। तो यानी कि माइटोसिस यानी कि cell division का सिग्निफिकेंस क्या है, cell division हमें चाहिए क्यों, है ना। माइटोसिस जो है जिसमें हमने एक cell से हूबहू वैसी की वैसी cell बनाई, एक cell से हूबहू वैसी की वैसी cell बनाई, तो उसका मतलब क्या है, उसकी ज़रूरत क्या है बॉडी के अंदर, तो उसी को बोलते हैं सिग्निफिकेंस ऑफ माइटोसिस। तो इसमें अगर हम देखें तो वही बात, इसमें हम जो है वो जेनेटिकली सेम cell बना रहे हैं, हम इसमें जेनेटिकली सेम cell बना रहे हैं, यानी कि जो पहली वाली पेरेंट cell है उसकी डॉटर cell जो बनेगी उसमें वैसा का वैसा डीएनए होगा, वैसे के वैसे उतने के उतने क्रोमोसोम होंगे, यानी कि जेनेटिकली cell एकदम सेम होगी अपनी पेरेंट cell की, ठीक है। इसको साइंटिफिकली बोलते हैं क्लोन्स, ठीक है। तो हमें एक तो फॉर्मेशन ऑफ क्लोन्स, इसका काम क्या है, इसको हम फॉर्मेशन ऑफ क्लोन्स बनाने में इसका यूज होता है। Clones, formation of clones, clones होते क्या है, genetically same, genetically same cell, ठीक है। तो क्लोन्स बनाने में जो माइटोसिस का यूज होता है। और दूसरा सिग्निफिकेंस ये है कि जैसे कि हम बड़े हो रहे हैं, है ना, तो बड़े हो रहे हैं तो बॉडी हमारी ग्रो कर रही है, तो जैसे ग्रोथ हो रहा है तो जो सेल्स बन रही है वो एकदम क्लोन्स है पिछले वाले सेल्स की, एकदम क्लोन्स है पिछले वाले सेल्स की, इसलिए माइटोसिस के जरिए हम वो सेल्स बना रहे हैं। इसीलिए growth of multinuclear, growth of multicellular, growth of multicellular organisms. तो मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है जैसे कि ह्यूमन है, उसके अंदर ग्रोथ का काम किससे होता है, माइटोसिस से होता है, जिससे एक से दो, दो से चार ऐसे cell बनती जाती है और पूरी बॉडी बन जाती है। अच्छा, अब आपकी कभी चोट लगी होगी तो वहाँ पे घाव बन जाता है, तो वो घाव भरता कैसे है, उस घाव में जो cell खराब हो चुकी है, जो cell डैमेज हो चुकी है, उनको रिपेयर करने में भी माइटोसिस हेल्प करता है, और जो नई cell वहाँ बनानी है, उस घाव को जो भरना है, तो उसके लिए भी क्या है, माइटोसिस ही काम में आता है और नई cell बनती है और घाव अपना भर जाता है। तो मैं लिखेंगे कि रिपेयरिंग, तो रिपेयरिंग प्रोसेस में, और दूसरा इसमें healing, healing of, healing of wound, घाव के भरने में भी क्या है, माइटोसिस हेल्प करता है, नई cell बनाता है जिससे घाव अपना भर जाए। तो मेनली यही सिग्निफिकेंस थे माइटोसिस के।